तो सरकारी होजानों को किस तरह से जुहां को चुनना लगाने में सरकार वा ज़र्ण कश्मीर की इंतजामिया जो हो पूरी तरह कामें आप दिख रही है अगर आपका डवार्डमेंट का जो डावंगला नहीं बंड रहा तो आप रहा आपको ग्रॉण्ड जिरो से दिखाई जा रही है किस तरह से गुवर्णमेंट का पैसे का जो है वो गलत इस्तेमाल किया जा रहा है और एडिमिसेशन की इस तरह से हामोश मनकर हाथ पे हाथ देने बैठी है नमस्कार नाजरीन आप देख रहे हैं लाजवाल मैं हूँ आपके साथ नरिंदर सिंग ठाकूर नाजरीन पूरे मुल्क के साथ जमुकश्मीर की अगर बात करें तो हमारा देश जो है वो इस वकत तरक्षी की और बढ़ रहा है लेकिन नाजाने गाउं में इस तरह के दावे जो हैं वो क्यों खोखले साबित हो रहे हैं इस वकत हम जब कश्मीर जूटी के जिलादूंपर की तस्हील रामनेगर में मौजूद हैं और तस्वीरे मेरे पीशे की अगर आप देखें इस वकत ठीक ये डावंगला जो है जिसकी कंस्ट्रक्शन जो है दो हजार आठ नो में की गई थी और बताया जा रहा है कि जो जराय की हवाले से हमें जो खबरे मासूल हुई है जो है बारां लाग की लागत से इसको पूरी तरह से तामीर के अजाने क्या वजवाद रहे कि जिससे आज तक यह डावंगले का काम जो है पूरे तरीके से मुकमल नहीं किया गया है और जिससे यह बिल्डिंग पूरी तरह से फेंट्रों में तब्विल हो गई है अज तरह से माल मवेशी यहां पर देखने को मिल रहे हैं अजसे लगता है कि हम किसी मंडी में आप पहुंचे हैं लेकिन अंदर की आपको इसकी कुछ तस्विरे निखाने की कोशिश करें हैं अपने साथी से कहूंगा कि बाहर से चारों और से कैमरा गुमाया जाए और दिखाये जाए किस तरह के हलात जो हैं वो यहां पर बंड चुके हैं और सरकारी हजानों को किस तरह से जो हैं वो चुन्ना लगाने में सरकार वा जुमकश्मीर की इंतजामिया जो हूँ पूरी लुडि महकमा की जानी से इसका जो हो रुप काम शुरू किया गया था लेकिन ऐस से दो हृजार आठ नो में जो है इस डावंगले का काम बारा ही लागश्मीर की से बंड चुके हैं तस्विरें इसवगर जो है वो आपको उंपर की तासिल रामनेगर से हैं यहां पे काफी सारे कमरे जो है वो बनाये जा रहे थे लेकिन administration की लाप्रवाई से और कोई लोग इसमें मलवस थे जिन लोग ने आज तक इस काम को जो है पूरे तरीके से मुकमल नहीं होने दिया जा नहीं किया वो हम यहां पे नहीं बता सकते हैं लेकिन खिलाल के लिए administration को इसके बारे में देखना होगा कि आखिर क्या बजा रही कि आज तक इस building का काम जो है वो पूरे तरीके से मुकमल नहीं किया गया आए से जाने की 10 से उपर साल हो गए है लेकिन आप तक ये building जो है वो हंड्रों में तब्दिल हो चुकी है कोई भी यहां पे इन लोगों की सुनने वाला नहीं है कई मरतबा यहां के लोगों ने उस वगल जो चुने हुए नमाइंडे थे उनसे भी बात चीत की और जो एडमिस्टेशन में बैठे आला हुकाम थे उन तक भी ये बात पुंचाई लेकिन किसी में भी इसकी और यहां वो दयान नहीं दिया उमीद करते हैं कि हमारी इस खबर से अडमिस्टेशन जो है वो जरूर हरकत में आएगी और जो ही जो भी लोग इसमें गलत पाए जाएंगे उनके खिलाफ जो है वो सब्सक्त कड़ी कानुनी कारवाई जो है वो आमल में लाए जाएगी यहां पर मुकामी शक्स हमारे साथ मौजूद है इसे हम जानेंगे कि क्या था पूरा मामला के जिसकारण आज तक जो है इस चोकी लाके मैं कायम डावंगले की हालत जो है वो इत्तरा से बंड चुकी है कि इसका जिकर करना में यहां पर जो है वह बहुत ही ज़्याजा लाजमी हो रहा है जी सर क्या नामा में मैं चन्दा सोचल बर्कर हूं मैं शुर्य करता हूं आपके टाइम टो टाइम आपके हमारी पंचाहिद हमारे गाओं की जो है समाल लेते हैं सर आप से ही जुब आपकी ही जुबान से सुनने चाहूंगा कि कि रामनेगर के कि सेरिया में जाने कि किस पंचाहित मैं इस डाब तिक लिए निगला कितना है एक साल पहले हमने कि थी एक साहर और व्य साहर पीड़ डी के वहाय थे उन्हें आहमें आप शुब्राइशन नोया था भी चैनिया था जल्दी तरह करेंगे लेकर आज तक साल हो गया इसकी किसी ने भी कोई समाल नहीं ली है इसी डाबों को लेका हमें एक दो जिनकी जमीन थी उनका नुस्गान किया दूसरा गोवर्मेट की प्रापर्टी का नुस्गान किया और तीसरा हमारी पजायद में जो भी हाभीसर लोग आते हैं उनको रहने के लिए कोई जगह नहीं है पहले सब डीडिसी की एलेक्शन थी तो डीएसबी साब की की लगी जहां मारी चौकी में तो ऐसा चो गोड़ी वाले मेरे सब घर में आये के चरना ही हमें जरने के लिए जगह दे तो हमारे सहाब आ रहे हैं तो मैंने उनको जगह दे दी उससे बास साव को नहीं फून की जा वहीं थोड़ा पैदल चलना बड़ेगा तो डीसी डियस हैं कि अगर यहां पर होता तो शायद यह लाका जो है वह तरक्षी की और बड़ता अफसर भी यहां पर जाने की तसलिश से जो है वह आपकी खिदमत कर बादें आपको सुना रहा हूं कि उनको पता लगा कि पैदल है तो फिर डाबंगले में ठहरे कोई भीस सार आते हैं त इसलिए हमें बहुत प्रावल में है कि मैं रुगेस्ट करता हूँ एक्षन साफ से पी डाबंगला नहीं बन रहा है तो आप और आप क्या करेंगे आपके डाबंगले का है क्या समझते हैं चरंदास जी के एक तरफ हमारा देश जो हो डिज्टल इंडिया के और बाढ़ रह रहा है जो आप देख रहे हैं सर अगर ऐसा ही हाल राद हो फिर आप खुद जगीन कर लिए का क्या हालता है हम तो इस से हमारी पंजाइद को कौन सकौन है कोई अभी सा रात था उसको रहने के लिए जगा नहीं है हम दवारा रुक्ष्ट करते हैं एक्षन साफ से डिसे की जाए इसको प्रस्त्र बगरा किया जाए ताके हमारे जो आफिसर लोग आते हैं उनको रहने के लिए कोई कटनाई पेश नहीं हो बिलकुल नाजरी ने अपने साथी से कहूंगा कि इस और भी जो है कैमरा गोमाया जाए मैं समझता हूं कि जमो कश्मीर के इतिहास में किस इस तरह से आपको देखनें को मिलेंगे यहां पे बेडें बक्रियें जा माल मवेशी जो है उसमें बांदे गये होंगे लेकिन ये कहीं ने कहीं अडिमस्टेशन की लापरवाई है कि आज इसको अगर मुकमल कर देती अडिमस्टेशन तो शायद आज इस डावंगले के इस वो मुकमल क्यों नहीं किया गया और क्या बजा रही और जो भी लोग इसमें गलत पाय जाते हैं उनके खिलाब जो है वो सकत सकत करी कानूनी कारवाई की जाए तस्विरें एक बार फिर से बाहर से ही आपको दिखाने की कोशिश करेंगे कि डावंगले की हालात किस तरह से ह जो है वो गलत फाइदा गलत इस्ते माल किया झारा也 और कहीने कहीं मर्कशmeno सरकार में बैठे आला हुआ मैं प्रकूद करने में और देंथने मृ इस भी कि कि इस खबर से कितने हरकत में आती है इने लफाज के दाद आप लोग उसे अजाज़त चाहता हूं मज़ीद अपडेट्स के लिए देखते रहे लाजवाल नियूज लाजवाल नियूज के लिए राम नेगर से नरेंदर सिंग ठापूर